हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Tecno Pova 3 और Mi Redmi Note 11 और देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। टेक्नो में है six point nine inch, resolution है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको I P S L C display मिलती है। एम आई की है display six point forty three inch, resolution है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है और आपको दोनों ही स्मार्टफोन में 19 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है और पंच होल कैमरा भी मिलता है। और डिस्प्ले क्वालिटी में एम आई बेस्ट है क्योंकि इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। प्रोसेसर की बात की जाए तो टेक्नो का है मीडियाटेक का जी एटी एट का। सी पी यू है टू पॉइंट जीरो का हार्ट ऑक्टा कोर ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है जी बावन का। एम आई का है प्रोसेसर स्नैपड्रैगन का 680 का। सी पी यू है two point four का हार्ट ऑक्टा कोर सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट। प्रोसेसर की क्वालिटी में टेक्नो बेस्ट है। बैक कैमरे की बात की जाए तो टेक्नो का है ट्रिपल मेन कैमरा 50 का, एम आई का है क्वाड में मेन कैमरा 50 का। फ्रंट कैमरे की बात की जाए तो टेक्नो का है 8 का और एम आई का है 13 का। और अब बात कर लेते हैं बैटरी लाइफ की, जो कि टेक्नो में है सात हज़ार एम एच की, एम आई में है पाँच हज़ार एम एच की। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर की बात की जाए दोनों में सेम है 33 वाट, दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी दोनों ही स्मार्टफोन में मिल जाते हैं। दोनों में आपको ट्रिपल सिम का ऑप्शन मिलता है। वारंटी है एक साल की, कनेक्टिविटी है थ्री जी और फोर जी की। दोनों में रैम सेम है चार जी बी और छः जी बी की। मेमोरी सेम है दोनों में चौंसठ जी बी और एक सौ अठाईस जी बी की। टेक्नो में एंड्रॉयड ट्वेल्व, एम आई में एंड्रॉयड इलेवन। प्राइस की बात की जाए तो टेक्नो का है ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एम आई का है तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है, अगर आपका बजट है कम तो आप टेक्नो के साथ जा सकते हो। अगर आपको एमोलेड डिस्प्ले लेनी है तो आप एम आई के साथ भी जा सकते हो। बाकी आपकी चॉइस है।